स्वागत है एक बार फिर आपका Dr.RAjeshverma के YouTube चैनल पर। आज के आपके सामने मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेकर और उसका विषय है मनोविज्ञान की विधियाँ और उस विधियों में भी एक स्पेसिफिक विषय है सर्वेक्षण। अर्थात आप जो फर्स्ट सेमेस्टर में ग्रेजुएशन की पढ़ाई करते हैं methods ऑफ psychology, यानी कि जो मेथड का मतलब यहाँ पर है मनोविज्ञान एक विषय किस प्रकार से डेटा इकट्ठा करके रिसर्च अनु, अनुसंधान करता है और उसमें कौन-कौन से methods का, कौन-कौन सी विधियों का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों उसी कड़ी में हमारे पास आज की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे सर्वेक्षण। सर्वेक्षण को आपको आइडिया लग गया होगा, इसे हम अंग्रेजी में सर्वे कहते हैं। तो शुरुआत कर रहे हैं हम आज के हमारी वीडियो की। और दोस्तों ये बहुत ही मजेदार वीडियो है और आपने लोगों को देखा भी होगा, आपके घर आते हुए बहुत सारे डिटेल्स लेते हैं वो आपसे। कोई कई बार आप कई बार बाहर बाजार में हैं तो वहां भी कई लोग आपसे प्रश्न पूछते हैं। स्कूल में अगर आप पढ़ रहे हैं तो स्कूल में भी टीचर्स कोई फॉर्म आपसे भरवाते हैं, परफॉर्म आपसे फिलअप करवाते हैं, तो वो सारी की सारी जितनी भी इवेंट्स होते हैं वो सारे के सारे आते हैं सर्वे के अंदर, सर्वेक्षण के अंदर। शुरुआत कर लेते हैं हम जैसे कि परिभाषा। परिभाषा से पहले आप जान लीजिए, एक नोट मैंने आपके सामने लिख के दिया है। लगभग हर देश में होती है, पर भारत में जो जनगणना होती है, सेंसस होती है, हर दस साल में होती है। दोस्तों ये सबसे बड़ा सर्वेक्षण होता है, ये सबसे बड़ा सर्वे होता है। आया समझ में आपको? अर्थात जो जनगणना है, this is the biggest survey of India. ठीक, तो इसी प्रकार से दूसरे देशों में भी ये जनगणनाएँ होती हैं और जनगणना कुछ नहीं है, एक प्रकार का सर्वे होता है। अब इसकी परिभाषा हम देख लेते हैं। सर्वेक्षण अनुसंधान की एक ऐसी विधि होती है जिसमें पूर्व निर्धारित उद्देश्यों के आधार पर किसी जनसंख्या से सहसंबंध और कारण संबंधों को स्थापित करने के लिए विशिष्ट डेटा एकत्रित किया जाता है। अब इसमें दो चार टेक्निकल वर्ड है जो मैं आपके लिए एक्सप्लेन कर देता हूं। दोस्तों यहां पर ये कह रहा है कि जो सर्वेक्षण है यानी कि सर्वे है, एक रिसर्च का एक मेथड है। मतलब जब हम रिसर्च करते हैं, अनुसंधान करते हैं, तो एक टेक्निक है ये रिसर्च की। इसमें क्या होता है कि सबसे पहले अपने ऑब्जेक्टिव्स सेट किए जाते हैं, वो प्री डिसाइड होते हैं ऑब्जेक्टिव, उनको पूर्व निर्धारित उद्देश्य बोला जाता है। और फिर उन्हीं उद्देश्यों के आधार पर किसी भी जनसंख्या, यहां पर जनसंख्या का मतलब ये नहीं है कि पूरी जनसंख्या, यहाँ पर है जो आपने स्पेसिफाई की, आप जो रिसर्च कर रहे हैं उसे मान लिया जाए आपने एडोलसेंट्स को लेना है तो एडोलसेंट की जनसंख्या किसी एक शहर की, एक राज्य की, एक देश की, उससे उससे हम डेटा एकत्रित करते हैं, स्पेसिफिक डाटा। और डाटा कैसा होगा? वो होगा हमारे पूर्व निर्धारित उद्देश्य जो थे, प्री डिसाइडेड जो ऑब्जेक्टिव्स थे, उनसे रिलेटेड होता है वो, ठीक है। ऐसा डाटा भी इकट्ठा किया जाता है और जब हम डाटा इकट्ठा कर लेते हैं तो उस डेटा में आपस में क्या सहसंबंध है, क्या कोई कारण संबंध है, सहसंबंध मतलब कोरिलेशन है क्या कोई डाटा में, या कोई आपस में कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप है, या दोनों के बीच में कोई सार्थक कोई अंतर है या सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, ये सब जानने के लिए सर्वेक्षण या विधि का प्रयोग किया जाता है। ये बात मुझे लगता है आपको समझ में आ गई होगी। अब शुरुआत कर लेते, शुरुआत हो चुकी है, आगे चलते हैं। ये परिभाषा रही, एक बार फिर पढ़ लीजिए। सर्वेक्षण अनुसंधान की एक ऐसी विधि होती है जिससे पूर्व निर्धारित उद्देश्यों के आधार पर किसी जनसंख्या से सहसंबंध और कारण संबंधों को स्थापित करने के लिए विशिष्ट डेटा एकत्रित किया जाता है। थोड़ा सा सर्वेक्षण के बारे में जानेंगे कि परिचय क्या है, ये सर्वेक्षण छोटा, वैसे आपको आइडिया है सर्वे क्या होती है। आप सबसे पहली बात इसमें होती है, ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें कि प्राइमरी डेटा इकट्ठा किया जाता है। प्राइमरी का अर्थ यहाँ पर है सीधा प्राथमिक डेटा, सीधा व्यक्तियों से, जहाँ से या जिन लोगों से आपको डेटा लेना है सीधा उन्हीं से आपको डेटा लिया जाता है। अब कई बार प्रश्न पूछ बैठते हैं बच्चे कि प्राथमिक क्यों कहा जाता है इसको, सब डाटा तो ऐसे ही होता है। नहीं, डाटा दो तरह से होता है। जैसे अभी आप देखेंगे कि हमारी जो जनगणना हुई थी, पिछली जनगणना हुई थी दो हज़ार ग्यारह में, उस जनगणना का जो डेटा आज अवेलेबल है, इंटरनेट पर अवेलेबल है या किताबों में अवेलेबल है, उस डेटा को लेकर आप जब रिसर्च करते हैं तो वो प्राइमरी डेटा नहीं है, क्योंकि डेटा वो आपने इकट्ठा नहीं किया, आपने किसी ने इकट्ठा किया हुआ वहाँ से लिया है, उसको हम सेकेंडरी डेटा कहते हैं। यहाँ पर सर्वे में क्या होता है, प्राइमरी जिन व्यक्तियों के बारे में आपको स्टडी करनी है उन व्यक्तियों जाकर सीधा आप मिलते हैं और सीधा उनसे आप डेटा इकट्ठा करते हैं। तो क्या होता है, सर्वे एक प्राथमिक डेटा इकट्ठा करने एक तकनीक होती है। और शुरुआत में जब इसकी शुरू शुरुआत हुई थी तो ये रिसर्च का कोई पॉइंट नहीं था इसमें। सबसे पहले क्या था, किसी मुद्दे पर या किसी नीतिगत निर्णय लेना हो, कोई सब फैसला लेना हो, तो उसके संबंध में सभी लोगों से, सामान्य लोगों से उनका जो दृष्टिकोण और राय जानने के लिए इसमें प्रयोग में लाया गया था। मतलब ऐसा नहीं है कि पहले रिसर्च की गई थी इससे। मान लीजिए सभी से पूरी किसी राजा ने किसी राज्य में या किसी देश में सबसे मान लीजिए कोई आपको कोई बात पूछनी हो, जाननी हो कि पब्लिक की राय क्या है, इससे संबंधित कोई फैसला लेना हो, हमें क्या करना चाहिए। जैसे लेटेस्ट आप देखोगे यहाँ पर इंग्लैंड में हुआ था सर्वे कि भाई कितने लोग जो है यूरोपियन यूनियन में रहना चाहते हैं, इंग्लैंड रहे या ना रहे। तो इस तरह से जो एक लोगों की जो राय होती है, उनका दृष्टिकोण जानने की जो एक टेक्निक है, सबसे पहले सर्वे को का रोल यही था, इसी से शुरुआत उसकी हुई थी। लेकिन आज के समय, आधुनिक समय में जब डेटा विश्लेषण के लिए जो डेटा एनालिसिस है, उसके लिए डिजिटल प्रौद्योगिकी का प्रयोग होने लगा। आप कितना भी बड़ा डेटा ले आओ और आप सॉफ्टवेयर इतने मजबूत सॉफ्टवेयर हैं कि वो बहुत जल्दी ही उसका विश्लेषण कर देते हैं और एक्यूरेट देंगे आपको। पहले ही सुविधा उपलब्ध नहीं थी, तो जब से ये आया है, डिजिटल टेक्निक आई है, उसके बाद भाई डेटा इकट्ठा करने के लिए जो सर्वेक्षण है बहुत ही प्रचलित तरीका बन गया है। और उससे फायदा क्या हो रहा है, निर्णय लेने में भी बहुत मदद मिलती है, बहुत हेल्पफुल होता है, क्योंकि निर्णय बहुत जो इसका एनालिसिस है बहुत फास्ट है और जो रिजल्ट्स आते हैं वो एक्यूरेट होते हैं। तो उनको आधार पर जो डिसीजन मेकिंग है बहुत ईजी हो गई है। और ठीक, ये तो आज की बात हुई। समय के साथ साथ सर्वे क्या है, एक विश्वसनीय डेटा संग्रहण तकनीक के रूप में विकसित हो चुकी है, विकसित हुई है ये। मतलब अगर आपको डेटा इकट्ठा करना है, सर्वे आप करेंगे तो एक विश्वसनीय है, रिलायबल है ये। अब सामाजिक विज्ञान, जितने भी सोशल साइंसेस हैं, जितने भी सोशल साइंसेज हैं, उनमें जो लोगों की जो विभिन्न समस्याएं आती हैं, मनोसामाजिक समस्याएं हैं, उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं, उनके लिए पॉलिसीज नीतिगत हैं, इन सबको समझने के लिए क्या करते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में डेटा एकत्र किया जाता है। और उसको एकत्र करने के लिए, डेटा इकट्ठा करने के लिए सर्वे जो टेक्निक है, सर्वेक्षण जो पद्धति है, उसका प्रयोग किया जाता है। साइंसेज में उनको बहुत ज्यादा सर्वे की जरूरत नहीं होती है, फिजिकल साइंसेज में उनको तो दो चार केसेस से उन्होंने देखे, उस पर आउटपुट निकाली, फिर और कहीं जाकर देखा, फिर और कहीं। लेकिन सोशल साइंसेज में बहुत बड़ी जनसंख्या पर काम होता है और सीधा इफेक्ट होता है रिजल्ट्स का। इसलिए और ज्यादा लोगों पर आप ये कहते हैं ना कि जितना बड़ा आपका सैंपल होगा उतना ही आपका डेटा ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव होगा पॉपुलेशन के। तो इसीलिए सैंपल ज्यादा होगा तो डेटा ज्यादा होगा, डेटा ज्यादा होगा तो उसको एनालिसिस भी करना होगा। एनालिसिस करने के लिए हम डिजिटल प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करते हैं और वो बड़े एक काम की चीज है और बहुत ही शानदार है, जिसमें आपको एक्यूरेट डेटा मिलता है और विश्लेषण बहुत जल्दी होता है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट है आवश्यक सूचना, जो रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन है उसको अगर जब हम इकट्ठी करते हैं सर्वेक्षण के माध्यम से, तो जो सर्वे टेक्निक है उसमें अलग-अलग कई प्रकार की टेक्निक्स होती हैं। सर्वे क्या है, एक कॉम्प्रिहेंसिव वर्ड है। अब जब हम सर्वे करने जाते हैं तो वहां से लोगों से डेटा इकट्ठा करने के लिए बहुत सारी टेक्निक्स हैं। वो कौन-कौन सी विभिन्न टेक्निक्स हैं वो हम आने वाली स्लाइड्स में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे।
अब ये जो पॉइंट हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर, सर्वेक्षण प्रकार। सर्वेक्षण प्रकार का मतलब सर्वे टाइप बनाम सर्वेक्षण की डेटा संग्रह तकनीक। ये टॉपिक का जो हेडिंग है मैंने जानबूझकर ऐसी दी है। क्यों ऐसी दी है? कई बार आपके एग्जाम में प्रश्न आ जाता है कि डिफाइन टाइप ऑफ सर्वे, यानी कि आप सर्वेक्षण कितने प्रकार का होता है उसको बताइए या समझाइए। एक तो ये हो गया। एक प्रश्न कई बार ऐसे आता है, वो कौन-कौन सी डेटा इकट्ठा करने की या संग्रह करने की तकनीक होती है जो सर्वेक्षण में प्रयोग की जाती है, या सर्वेक्षण की डेटा संग्रह तकनीकों का को आप एक्सप्लेन कीजिए, ये आ जाता है। दोस्तों दोनों के प्रश्नों का एक ही जवाब है, यानी कि सर्वेक्षण का प्रकार या सर्वेक्षण के अंदर जो डेटा संग्रह तकनीक होती है वो चीजें दोनों एक ही हैं। ठीक, आगे इसीलिए मैंने ऐसा इसकी हेडिंग दिया है, सर्वेक्षण प्रकार बनाम सर्वेक्षण की डेटा संग्रह तकनीक। अब सबसे पहला पॉइंट आता है व्यक्तिगत साक्षात्कार, इसको इंग्लिश में बोलते हैं पर्सनल इंटरव्यू। ये दो प्रकार का होता है, संरचित साक्षात्कार और असंरचित साक्षात्कार। संरचित होता है स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, असंरचित होता है अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू। इनके नाम से ही आपको पता चलता है। पहले हम थोड़ा सा व्यक्तिगत साक्षात्कार के बारे में जानेंगे। जो पर्सनल इंटरव्यू क्या होता है भाई, हम आमने सामने बैठते हैं या सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी व्यक्ति के बारे का इंटरव्यू होते हैं, सूचना ली जाती है। अब देखो स्काइप पर इंटरव्यू होते हैं, ले सकते हो आप बिल्कुल। आजकल बहुत अच्छा ये जो वीडियो कॉल होती है उसके माध्यम से आप वीडियो कॉल से इंटरव्यू ले सकते हैं। तो ये जरूरी नहीं है तो व्यक्तिगत साक्षात्कार में पर्सनल उसमें कि आप सामने सामने बैठे। इसके साथ साथ हम सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से भी इंफॉर्मेशन इकट्ठी की जाती है और वो भी एक प्रकार से इंटरव्यू होता है। साक्षात्कार एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया होती है, यानी कि ऑब्जेक्टिव होता है उसमें, जिसमें उत्तरदाताओं से तथ्यात्मक जानकारी, उनकी राय, उनका दृष्टिकोण और किसी विशिष्ट व्यवहार आदि के कारण जानने के लिए किया जाता है। ये देखो, ये इसकी रिक्वायरमेंट है कि हम क्यों पर्सनल इंटरव्यू करते हैं। जो रिस्पोंडेंट्स होते हैं उनसे कुछ फैक्ट्स हमें जानना हो, किसी मुद्दे पर उनकी राय जाननी हो, किसी इश्यू पर उनका दृष्टिकोण जानना हो, या किसी विशिष्ट व्यवहार, कोई किसी ने कोई व्यवहार कर दिया, उस किस प्रकार क्यों किया आपने ऐसा, उसका कारण जानना हो, तो उन सब के लिए व्यक्तिगत साक्षात्कार यानी कि पर्सनल इंटरव्यू की आवश्यकता पड़ती है।
पर्सनल इंटरव्यू है, मैंने आपको प्रकार दो प्रकार का बताया, ये संरचित स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड। अब शुरुआत हम कर रहे हैं आपकी स्ट्रक्चर्ड से, यानी कि संरचित साक्षात्कार से। ये सिंपल सी बात है, इसमें क्या होता है संरचित साक्षात्कार में, यानी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू में क्या होता है, पूछे जाने वाले प्रश्न, जो प्रश्न पूछे जाने वाले होते हैं उनकी एक लिस्ट तैयार की जाती है और उन प्रश्नों के कुछ स्टैंडर्ड आंसर्स क्या होंगे वो भी तैयार कर लिए जाते हैं। दोनों तैयार कर लिए गए। उसके बाद इन प्रश्नों को उसी अनुसूची से जिसका आपको इंटरव्यू लेना है उससे ही पूछे जाते हैं। इन प्रश्नों को क्लोज एंडेड प्रश्न भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इनके स्पेसिफिक आंसर होते हैं जो पहले से ही तैयार होते हैं, क्लोज एंडेड होते हैं। और इसमें खास बात यह होती है कि जो साक्षात्कार करता है, यानी कि जो इंटरव्यूअर है, जो इंटरव्यू ले रहा है, उसको इंटरव्यू लेने वाले जिसका इंटरव्यू हो रहा है प्रार्थी से सूची जो एक लिस्ट तैयार की गई है उससे बाहर प्रश्न नहीं पूछने होते हैं। ये स्वतंत्रता उसको नहीं होती है इंटरव्यू लेने वाले को। उसको जो प्रश्न पूछने हैं केवल जो लिस्ट उसको मिली है उसी से वो प्रश्न पूछे जाते हैं और उनके जो है रिस्पॉन्स रिकॉर्ड किए जाते हैं कि उन्होंने उसके बाद एनालिसिस होता है कि रिकॉर्ड रिस्पॉन्स कैसे दी, वो बात दूसरी है। ये है आपका संरचित साक्षात्कार। इसका एग्जाम्पल देखो आप, जब आप किसी जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए जाते हैं, रोजगार के लिए जब जाते हैं, उस समय स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू का प्रयोग होता है, क्योंकि आपके विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और उसी से रिलेटेड पहले से प्रश्न तैयार किए जाते हैं, उनके स्टैंडर्ड आंसर भी उसके पास होते हैं। ठीक, अब इसके लाभ क्या है? देखिए, सबसे बड़ा इसका गुण या लाभ देखिए आप, संचालन करने में आसान, बहुत आसान होता है, कोई भी पूछ लेगा इंटरव्यू, जिसको थोड़ी बहुत नॉलेज हो इंटरव्यू की, वो आराम से इंटरव्यू ले सकता है, क्योंकि उसके प्रश्न और आंसर दोनों तैयार होते हैं। परिणामों को दोहराया जा सकता है, रिपीट किया जा सकता है कैसे, क्योंकि प्रश्न फिक्स हैं। दूसरी बात, इसकी जो रिलायबिलिटी होती है, विश्वसनीयता होती है, वो भी बेटर होती है, अच्छी होती है। ये तो उसके गुण हो गए, लाभ हो गए। कुछ दोष भी भाई इसके प्रयोग में, ये जो प्रयोग है ना, इसके ये कठोर और अनम्य होता है, मतलब एक रिजिड और फिक्स्ड अप्रोच होती है ये। आप अपने लिस्ट से बाहर नहीं जा सकते। अगर आपकी इच्छा भी है किसी व्यक्ति से जब इसका इंटरव्यू आप ले रहे हो उसे कुछ प्रश्न पूछने की, तो आप बाहर उससे नहीं जा पाएंगे, इसलिए इसको बोला गया है रिजिड एंड फिक्स्ड। असंरचित साक्षात्कार, ये बिल्कुल उसका अपोजिट है। संरचित में क्या था, एक क्वेश्चनों की लिस्ट और आंसरों की लिस्ट, क्वेश्चंस के आंसर की लिस्ट तैयार हो जाती है। असंरचित में ऐसा कुछ भी नहीं होता, वो केवल उनका एक ऑब्जेक्टिव होता है, उसी से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है और वो प्रश्न पूछने के लिए जो इंटरव्यू लेने वाला होता है वो पूरी तरह स्वतंत्र होता है, वो हाँ, उसी ऑब्जेक्टिव से। तो ऐसे जो इस प्रकार के साक्षात्कार जो प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, वो ओपन एंडेड प्रश्न होते हैं। ओपन एंडेड मतलब जिनका एंड जो है ओपन नहीं है, आप जो चाहे आंसर आप दे सकते हो। इसमें ना तो एक प्रक्रिया कोई बहुत बड़ा अनुक्रम होता है, सीरियल होता है कि पहले ये पूछा जाएगा प्रश्न, बाद में पूछा जाएगा, बाद में पूछा जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। ना ही कोई सख्त वर्ड उसमें इस्तेमाल किए जाते हैं, बहुत ओपन होता है। और इसमें दोनों बात होती है, प्रश्न पूछने वाला और जवाब देने वाला, दोनों को प्रतिक्रियाएं करने की, एक को प्रश्न पूछने वाले को प्रश्न पूछने की और जो प्रार्थी होता है उसको जवाब देने की पूर्ण रूप से आजादी होती है, स्वतंत्रता होती है, ठीक है। और ना ही इसके अंदर जो प्रार्थी क्या जवाब दे सकता है किस प्रश्न का, वो कोई तय होता है कि ऐसा ही जवाब इसका आना चाहिए। तो ऐसे साक्षात्कार को हम असंरचित अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू कहते हैं। अब इसके गुण क्या है? सबसे बड़ा गुण देखिए, प्रश्नों और प्रतिक्रियाओं के प्रति साक्षात्कर्ता और प्रार्थी दोनों को उपयुक्त लचीलापन और स्वतंत्रता प्राप्त होती है। दोनों फ्री होते हैं जवाब देने के लिए, एक प्रश्न पूछने के लिए फ्री होता है, दूसरा जवाब देने के लिए। इसमें इससे क्या बेनिफिट है कि गहन विवरण, मतलब आपको डीप इंफॉर्मेशन उस व्यक्ति के बारे में पता चल जाती है, सूचनाएं आपकी पता चल जाती हैं जो आपके उद्देश्य से रिलेटेड है ही है, उससे और भी जो गहराई में आप जा सकते हैं, क्योंकि आपको प्रश्न पूछने की पूरी की पूरी स्वतंत्रता होती है। कुछ दोष भी होंगे। इसका सबसे मोटा दोष क्या है, ऐसे इंटरव्यू के लिए, असंरचित इंटरव्यू लेने के लिए कोई आम आदमी इंटरव्यू नहीं ले सकता है। उसके लिए ट्रेंड, फुली ट्रेंड व्यक्ति ही जो इंटरव्यू लेने वाला होता है उसकी होना चाहिए पूरी तरह से, पूरा ट्रेंड होना चाहिए, ठीक है। अब जब पूरा ट्रेंड व्यक्ति को आप इंटरव्यू लेने के लिए बुलाओगे आप, तो क्या होगा, खर्च भी होगा, यानी कि समय धन में ये अधिक खर्चीला होता है, बहुत इकोनॉमिकल नहीं होता है। आप किसी इंटरव्यू ले रहे हैं और घंटों बात करने लगे उससे आप, क्योंकि आप फ्री है प्रश्न पूछने के और अगला भी फ्री है जवाब देने के लिए, तो समय कितना लगता है इसमें, बहुत लंबा समय लगता है। दूसरी बात, ऐसा जो ट्रेन इंटरव्यू को बुलाओगे तो he will charge, he और she will charge, जब वो चार्ज करेगा तो महंगा हो गया आपका। तो यानी कहने का मतलब ये हो गया कि इसका सबसे मोटा दोष यही है कि समय और धन के मायनों में अत्यधिक खर्चीला होता है। दूसरी टेक्निक आ गई प्रश्नावली, क्वेश्चनायर, ठीक। ये भी दो प्रकार का होता है, डायरेक्ट क्वेश्चनायर और क्वेश्चनायर बाय पोस्ट, यानी कि डाक द्वारा प्रश्नावली। नाम से ही हमें पता चल गया इसका। क्या होता है, जब सोशल साइंस में रिसर्च में ये सबसे ज्यादा प्रयोग की जाने वाली सर्वेक्षण टेक्निक है, ये सर्वे की टेक्निक प्रश्नावली। क्या होता है इसमें, और किफायती भी है, ये सुविधाजनक भी है। और इसका मुख्य रूप क्या है, विशेषता क्या होती है कि किसी दृष्टिकोण, विश्वास या राय जानने के लिए कुशलतापूर्वक तैयार की गई प्रश्नों का एक सेट होता है। ठीक, क्वेश्चन का एक सेट तैयार कर लेते हैं हम, आप सिंपल सी बात आपको पता ही है। उसके बाद आप जिसका आपसे क्वेश्चनायर आपको फिलअप करवाना है, वो उसको उत्तरदाता कहते हैं, रिस्पोंडेंट कहते हैं। उनको क्या करना होता है, एक रिस्पॉन्स शीट दी जाती है उन्हें कि आपको अपने जो आंसर है इस शीट पर मार्क करने हैं, उन पर मार्क कर देते हैं। ठीक है, आपका जो प्रश्नावली है यानी कि जो आपका क्वेश्चनायर है, ये दोनों तरह का हो सकता है, objective as well as subjective. जो ऑब्जेक्टिव होता है उसके जो अंदर प्रश्न होंगे वो क्लोज एंडेड होते हैं, आंसर भी फिक्स होते हैं, चार पांच ऑप्शन दिए होंगे उनमें से आपको चुनना होता है। सब्जेक्टिव क्या होता है, प्रश्न दिया होगा, नीचे बिल्कुल खाली होगा, मर्जी से उसको अपने मन से उसको लिखना होगा। ये समझ में आ गया। और इसका प्रयोग qualitative as well as quantitative दोनों प्रकार का डेटा इकट्ठा करने के लिए किया जाता है। क्वालिटेटिव गुणात्मक और मात्रात्मक डेटा संग्रह करने के लिए किया जाता है। और प्रश्नावली का मतलब यूज है जहां पर भौगोलिक जानकारी, ज्योग्राफिकल जानकारी लेने के लिए भी क्वेश्चनायर का प्रयोग किया जाता है। ये भी दो प्रकार का है, बड़ा आसान सा, बहुत मुश्किल नहीं है। कभी आपको ये लग रहा हो कि भाई हम आ, टफ है ये या बहुत बड़ी इसमें बात है, जी नहीं। प्रत्यक्ष प्रश्नावली, इसको हम डायरेक्ट क्वेश्चनायर कहते हैं। डायरेक्ट का मतलब है जो क्वेश्चन सेट आपने तैयार किया हुआ है वो सीधे किसी जिसको जिससे आपको डेटा कलेक्ट करना है, एक व्यक्ति हो या व्यक्ति हो एक समूह हो, उनसे सीधा दे दो, लो भाई आप भर के दो मुझे आप। ये क्या होगा आपका, पर इस तरह के अगर आप टेक्निक इस्तेमाल करते हैं उसको बोलते हैं प्रत्यक्ष प्रश्नावली। दूसरी जो टेक्निक होती है डाक द्वारा प्रश्नावली, यानी क्वेश्चनायर बाय पोस्ट। सिंपल सी बात है, आपको जिन लोगों से डेटा इकट्ठा करना है उनका आपके पास एड्रेस होना चाहिए, एड्रेस है, आप क्या करेंगे उस क्वेश्चनायर को एक लिफाफे में डालेंगे और उस लिफाफे में एक लिफाफा और डालेंगे जिस पर आपका खुद का एड्रेस लिखा होगा और उस पर स्टैंप भी लगी होगी। क्यों? क्योंकि जब वो व्यक्ति जिसके पास आप भेज रहे हैं वो जब प्रतिक्रिया अपनी भेजेगा तो उस समय उसको ना लिफाफा खरीदना पड़े और ना उस पर अपना पैसा खर्च करना पड़े। कई बार ऐसा होता है अगर ऐसी करने की जरूरत पड़ती है उसको तो हो सकता है वो जवाब ना दे, क्योंकि आप एक रिप्लाई एनवलप उसके साथ भेज देते हैं और वो क्या करेगा, आप अपना जवाब टिक करके उस एनवलप में डाल के वापस, ये दिखा ना आपका पोस्ट वाला, ये इसमें पोस्ट वो कर देगा, तो सीधा आपके पास पहुंच जाएगा, क्योंकि आप उस पर अपना एड्रेस लिखकर भेजते हैं। अब जब प्रश्नावली है, क्वेश्चनायर की बात आई है इसमें, ये दो प्रकार का मैंने बताया। अब इसके कुछ ना कुछ गुण भी होंगे और कुछ ना कुछ इसके दोष भी होंगे। सबसे पहले गुण की बात करते हैं हम। देखिए, संचालन करने में बहुत आसान है, बिल्कुल इसको कंडक्ट बहुत आसानी से किया जा सकता है, इसके परिणामों को दोहराया भी जा सकता है और इसकी जो विश्वसनीयता होती है, रिलायबिलिटी होती है, वो काफी अच्छी होती है। इसकी बात माने क्वेश्चनायर की।
ठीक, ये मैं पूरे क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष की बात नहीं है इसमें, डाक वाले की नहीं है। अब बात आती है दोष की, बिल्कुल दोष भी इसके अंदर है। आपने किसी को क्वेश्चन दे दिया, ठीक है, उसमें व्यक्ति कई बार अपना जो प्रश्न है, कुछ प्रश्नों को बिना आंसर किए छोड़ देते हैं। ठीक, कई बार उनको उस प्रश्न को समझने में, उसकी व्याख्या करने में उसके ऊपर प्रभाव पड़ता है, वो समझ नहीं पाते और जो आप कहना चाह रहे हैं वो उसका कुछ और अर्थ निकाल लेते हैं और कुछ और जवाब दे बैठते हैं। यह भी एक नुकसान है। और प्रश्नावली के माध्यम से व्यक्ति के अंदर किसी प्रश्न को पढ़कर, किसी प्रश्नावली कोई प्रश्न आया है उसको पढ़ के अगर उसके मन में कुछ कहने की इच्छा है, कुछ भाव उसके अगर जागृत होते हैं, उसको व्यक्त करना अगर वो चाहता है तो प्रश्नावली के माध्यम से वो व्यक्त नहीं कर पाएगा। उसको तो मात्र उस प्रश्न का जवाब देना है बस, आप अपने बॉडी लैंग्वेज नहीं दिखा पाते वहां पर। यह भी इसका नुकसान है। जो कई बार जो आप रिस्पॉन्स करते हैं, जो व्यक्ति आप किसी आपने प्रश्नावली किसी को दी, क्वेश्चनायर दिया, आपने उसे भरवाया, तो वो जो रिस्पॉन्स करता है, उत्तरदाता है, उसका कई बार वो ऐसा जवाब देगा कि वो अपना एजेंडा आपके ऊपर थोपना चाहता चाहता है। ठीक, तो ये भी एक हो सकता है, क्योंकि आप बिल्कुल भी नहीं जान पाएंगे कि उसने जो जवाब दिए हैं वो जवाब उसके सही है या उसके आंतरिक से, अंतर्मन से निकले हुए जवाब है, या वो किसी एजेंडा के तहत आपको रिस्पॉन्स कर रहा है। ये भी एक बहुत बड़ा दोष होता है क्वेश्चनायर का। और अवैज्ञानिक प्रतिक्रियाएं, अनसाइंटिफिक जो रिस्पॉन्सेज हैं, कई बार ऐसे भी आ जाते हैं। कई क्या करेंगे, टिक करते चले जाएंगे, सभी के C C C D D D A B B करते चले जाएंगे, क्या होगा, तो वो क्या होगा, अनसाइंटिफिक रिस्पॉन्सेज ऐसे भी कई बार प्रश्नावली में हो सकता है। चलिए करते हैं हम अब, अब डिस्कस करेंगे आपकी तीसरी टेक्निक, और वो है टेलीफोनिक सर्वेक्षण। ये क्या होता है, टेलीफोन पर सिंपल सी बात है, किसी व्यक्ति से प्रश्नों को पूछने और उनकी प्रतिक्रिया को रिकॉर्ड करने की जो कार्यप्रणाली है उसको टेलीफोनिक सर्वेक्षण के रूप में जाना जाता है। बहुत ज्यादा ये टफ नहीं है। टेलीफोन सर्वेक्षण मतलब किसी को आप प्रश्न पूछो और आपको जवाब दे देगा। इसके भी काफी सारे गुण है भाई। कैसे है, पैसा, समय और श्रम, इन तीनों के माध्यम से, लेबर के माध्यम से, मनी के माध्यम से और टाइम के माध्यम से बहुत ही इकोनॉमिकल होता है। आप घर बैठे दूर से कहीं से भी अक्रॉस द वर्ल्ड डेटा इकट्ठा कर सकते हो। बहुत आसान होता है। अगर आप ठंडा का मौसम है, आराम से आप रजाई में बैठे और फोन घुमाते रहे, आप डाटा इकट्ठा करते रहे। ठीक, कितना आसान है। और दूसरी बात, आपको किसी स्पेसिफिक ग्रुप को टारगेट करना है, मान लो कोई स्टूडेंट्स हैं, कोई कामकाजी महिलाएं हैं, टीचर्स हैं, सिविल सर्वेंट्स हैं, पुलिस है, डिफेंस पर्सनल है, तो आप केवल सीधे उन्हीं से आप डाटा इकट्ठा कर सकते हो, जानकारी ले सकते हो। सर्वेक्षण इसके कौन से टेक्निक के माध्यम से, टेलीफोनिक सर्वेक्षण के माध्यम से। अगर इसमें इतना मजा है, ये इतना आसान है, तो इसमें कुछ ना कुछ दोष भी होंगे।
वो कौन कौन से दोष हैं? सबसे पहली बात, सबसे मोटा दोष इसका यह है कि कई बार जब आप लंबे प्रश्न पूछते हैं तो व्यक्ति जो सामने वाला है ना, फ्रस्ट्रेट होकर वो लाइन काट सकता है। आपका आधा प्रश्न सुना उसने और लाइन काट दी। ये बहुत बार होता है। कई बार लोग, आप टेलीफोन करते हैं तो अपनी पर्सनल जानकारी में, पर्सनल लाइफ में इसको घुसपैठ मानते हैं और सही जवाब नहीं देते और ना ही हिचकिचाते भी हैं, फोन भी काट देंगे बिना कुछ सुने ही। ये इस प्रणाली की, इस सर्वेक्षण की पद्धति की सबसे बड़ी कमी है, सबसे बड़ा दोष ये होता है। आगे चलते हैं, इसमें क्या होता है, अब देखिए हमने कितनी टेक्निक इस्तेमाल कर ली इसकी, तीन होगी, इंटरव्यू हो गया, ठीक हो गया, क्वेश्चनायर हो गया, और तीसरा क्या किया आपने, टेलीफोनिक सर्वे। अब चौथा ये लो, ईमेल सर्वेक्षण। ये भी डाक द्वारा जो सर्वेक्षण के बिल्कुल समान है, अंतर केवल इतना ही होता है इसमें कि जो प्रश्नों का सेट हम मेल से भेजते हैं, जो कि डाक से भेजते हैं, यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉनिक मेल से भेजते हैं या वेब लिंक के माध्यम से भेजते हैं। आजकल तो वो डाकें तो बहुत कम उसका इस्तेमाल हो रहा है, ज़्यादा तो ईमेल का ही प्रयोग हो रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मेल का। तो बस केवल इतना ही अंतर है इसमें, पर इसके भी कुछ गुण हैं। वही बात जो टेलीफोनिक सर्वे की है, थोड़ा सा और इसमें बेनिफिट ये है कि पैसा, समय और श्रम के संदर्भ में किफायती होता है, लंबी दूरी से आसानी से हम तेजी से डेटा एकत्र कर सकते हैं। टेलीफोन में और इसमें ये फायदा है, आप कितनी भी दूरी पर, टेलीफोन की लिमिट्स नहीं है आजकल, लेकिन अगर आप बहुत दूर की दुनिया, विदेश में कहीं पर भी आप टेलीफोन करते हैं तो वो कई बार महंगा पड़ सकता है, आईएसडी कॉल्स महंगी हो सकती हैं, लेकिन ईमेल बहुत सस्ता है, ठीक है, और बहुत तेज है। टेलीफोन लग गया, वो व्यक्ति कहीं बिजी है, कोई बाद में करना फोन, लेकिन ईमेल आपने कर दी तो तुरंत उसका जैसे ही रिप्लाई देगा तुरंत रिप्लाई आ जाएगा उसका, ठीक हो गया ना। ये बहुत इकट्ठा करना डाटा आसान होता है, विशिष्ट लोगों से जानकारी आसान होती है, जिस ग्रुप को आपको टारगेट करना हो उन्हीं को ईमेल भेज दो आप, वहीं से रिप्लाई आ जाएगी। और इसमें खास बात यह है कि आप किसी को ईमेल कर दिया आपने, तो वो व्यक्ति जब चाहे उस मेल को खोलकर अपनी सुविधा के अनुसार उस मेल को ओपन करके उसका जवाब दे सकता है, रिस्पॉन्स दे सकता है। ये तो इसका गुण। अब कुछ इसमें दोष भी होंगे बिल्कुल। इसका सबसे अपनी भाषा में जो मोटा दोष ये है कि ईमेल से हम उन्हीं लोगों से हम डेटा इकट्ठा कर सकते हैं जिनको एक तो ईमेल चलाना आता हो, उनका ईमेल एड्रेस हो, उनके पास एक्टिव इंटरनेट कनेक्शन हो। लेकिन कुछ ऐसी जगह हैं जैसे डीप जंगल में रहने वाले हमारे लोग हैं, आदिवासी लोग हैं या पहाड़ों पर रहने वाले लोग हैं, यूं कह लो आप, जहां पर इंटरनेट का स्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, या वहां पर से ऐसे लोग ईमेल के माध्यम से डेटा इकट्ठा करना असंभव होता है।
हो, मान इंफ्रास्ट्रक्चर भी हो, लेकिन लोगों को प्रयोग करना ना आता हो, तो कितने लोग हैं ईमेल का उपयोग करते हैं? पढ़े लिखे लोग ज्यादातर ईमेल का यूज कर रहे हैं। जो लोग, एक बड़ी आबादी है जो अनपढ़ है, और अनपढ़ जो कुछ बहुत से लोग पढ़े लिखे हैं वो भी ईमेल का इस्तेमाल नहीं करते। तो मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इसका एक दोष यही है कि जहाँ पर इंटरनेट की फैसिलिटीज नहीं है वहाँ पर ईमेल के माध्यम से डेटा इकट्ठा करना संभव नहीं होता है। सॉरी, अभी आगे चलते हैं हम। अगली टेक्निक सर्वेक्षण की, डेटा कलेक्शन की, ये रही आपके सामने ऑनलाइन सर्वेक्षण, यानी कि वेब बेस्ड सर्वेक्षण। ये क्या होता है, इसमें देखिए आपको ईमेल में और ऑनलाइन में एक छोटा सा अंतर है। ईमेल में आप किसी एक व्यक्ति को, एक एक व्यक्ति को आप मेल करते हो, पर्सनली मेल करते हो, उसके इनबॉक्स में चली जाएगी। लेकिन ऑनलाइन में क्या होता है, आप उनको लिंक भेजते हो, ठीक है। ई सर्वेक्षण इंटरनेट के माध्यम से हम क्या करते हैं, एक लिंक भेजते हैं और वो लिंक वो क्लिक करेगा, पूरा फॉर्म खुल जाएगा उसमें, ठीक है, और आप फिलअप कर दीजिए और जवाब दे दीजिए। ये एक अपनी वेबसाइट पर आप लिंक डाल दीजिए, जो व्यक्ति इस वेबसाइट को देखेगा वो उसका जवाब दे देगा। आपने किसी को पर्टिकुलर व्यक्ति को मेल नहीं भेजनी इसमें। कई बार मेल के माध्यम से भी लिंक भेज देते हैं, ठीक। कई बार आप अपनी वेबसाइट पर ही एक फॉर्म खोल कर लिंक दे सकते हैं, वो यूआरएल बोलते हैं उसको, उस पर व्यक्ति क्लिक करेगा, एक फॉर्म खुलेगा, उसमें अपने जवाब देगा और सबमिट कर देगा। कई बार आपके मेल में भी आता है, कई बार आप जैसे सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट यूज करते हैं उसमें भी आता है भी आप एक हम सर्वे चाहिए, कुछ प्रश्नों के आपको जवाब देने होते हैं, तो या कोई न्यूज़पेपर आप पढ़ रहे हो, ई इलेक्ट्रॉनिक न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, वहाँ पर आप देखें साइड में एक लिंक मिलेगा। तो इस तरह से जो डेटा इकट्ठा किया जाता है उसको हम ऑनलाइन वेब आधारित सर्वेक्षण कहते हैं। और इसके लिए कई सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, एप्लीकेशंस होती हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं, इन सबको क्या कहा जाता है, सर्वेक्षण बिल्डर टूल कहा जाता है, किस तरह से सर्वे को बनाया जाता है, ठीक है। और बहुत सारी आजकल तो बहुत अच्छा एक कमाई का साधन बन गया है, बहुत लोगों ने अपनी वेबसाइट्स इसमें डिजाइन करके चला दी है, जहाँ पर अगर आपको कोई सर्वेक्षण करना है, कोई सर्वे करना है, आप उन वेबसाइट से कांटेक्ट कर सकते हैं और वो लोग आपके लिए सर्वेक्षण करके, सर्वे करके जो चीज़ जब जैसा आपको सर्वे जरूरत होती है वैसा डेटा आपको उपलब्ध वो करा देते हैं। तो ये भी एक नया बिजनेस के ऑप्शंस भी इससे खुले हैं। तो ये था आपका ऑनलाइन सर्वेक्षण या वेब आधारित सर्वेक्षण। क्या-क्या स्कोप है कि कहां-कहां पर ये सर्वे इकट्ठा, सर्वे इसका यूज होता है, तो।
ये स्लाइड ऊपर नीचे हो गई थी, कोई बात नहीं। तो आप इसमें देख सकते हैं कि मैंने जैसे बताया, सरकारी एजेंसियां जैसे मतगणना, राष्ट्रीय नमूना सर्वे संगठन, आर्थिक सर्वेक्षण आदि, स्कूलों और कॉलेजों में सर्वेक्षण होता है, कितने बच्चे उसमें एडमिशन हुए, कितने नहीं हुए। मनोविज्ञान और अन्य सामाजिक विज्ञानों द्वारा अनुसंधान के लिए सर्वेक्षण होता है। उसके बाद वनस्पति के प्रसार की जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी कैसी है, किस जगह पर किस प्रकार के पेड़ पौधे उगते हैं, कैसा उनका मौसम है वहां पर है, इसके लिए भी सर्वेक्षण किया जाता है। और मार्केटिंग एजेंसी की मैंने जैसे बात की थी, इन सब के लिए भी सर्वेक्षण किया जाता है। यानी ये थे सर्वेक्षण अनुसंधान के उपयोग का दायरा, यानी स्कोप ऑफ सर्वे रिसर्च। तो दोस्तों ये है पहली बात, एक परिदृश्य, मतलब लैंड, देखिए स्कोप की बात हम कर रहे हैं ना, कहाँ कहाँ हम सर्वे का इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्वे का इस्तेमाल सबसे पहले आप देखेंगे government agencies, national sample survey organisation जो इंडिया की है वो इस्तेमाल करती है। उसके बाद हम किसी लैंडस्केप की टोपोग्राफी कैसी है उसका अध्ययन करने के लिए भी हम सर्वे करते हैं। उसके बाद मार्केटिंग एजेंसीज हैं, बहुत सारी मार्केटिंग एजेंसीज होती हैं, उन वो भी अपना सर्वे करवाती हैं। भाई कौन सा प्रोडक्ट चलेगा, उसकी क्या जरूरत होनी चाहिए, कितनी उसकी डिमांड है, उसके लिए सर्वे होता है। प्राकृतिक संसाधन है, जो नेचुरल रिसोर्सेज है, उसके मैनेजमेंट के लिए भी सर्वे किया जाता है। राजनीतिक पार्टियां हैं वो भी सर्वेक्षण करवाती है कि भाई मतदाताओं का मिजाज कैसा है, जो वोटर्स हैं वो किस तरफ जा रहे हैं या किस तरफ उनका आइडिया है, किधर वोट देने की उनकी संभावना है, किस कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वहां पर राजनीतिक पार्टियां भी अपना सर्वेक्षण कराती हैं। कुछ इंटरनेशनल संगठन है, अंतर्राष्ट्रीय जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, संगठन होते हैं, वो भी सर्वे कराते हैं। आप देखेंगे सबसे बड़ा संगठन एक है IPCC, inter government panel on climate change, यानी कि अंतर सरकारी जलवायु परिवर्तन पैनल द्वारा सर्वेक्षण होता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है आई आईपीसीसी, ये क्लाइमेट चेंज पर सर्वेक्षण करवाता है। और फिर देखेंगे जो मैंने जैसे बताया, ग्राहकों या उपयोगकर्ताओं के संतुष्टि स्तर को प्रभावी प्रतिक्रिया पैटर्न आदि को मापने के लिए प्रतिक्रिया सर्वेक्षण होता है, यानी कि रिस्पॉन्स सर्वे होता है। और भी काफी सारे इसके स्कोप हैं, यानी कि सोशल साइंसेज में डेटा कलेक्शन के लिए, रिसर्च के लिए सर्वेक्षण किया जाता है। मैंने गवर्नमेंट एजेंसीज की बात की, वो सर्वे कराते हैं। कई बार आप देखेंगे अपनी कॉलोनी में ही लोग अपने लोगों की वो जानने के लिए, किसी मुद्दे पर राय दृष्टिकोण जानने के लिए भी सर्वे किया जाता है। ये था आपका मनोविज्ञान की जो विधियां हैं, methods ऑफ psychology का सर्वेक्षण मेथड, सर्वे मेथड। ये मेरे रेफरेंसेज हैं, आप इनसे और अगर जानना चाहें तो डीपली इनको रेफर करके आप अच्छे से और भी आप पढ़ सकते हैं और ज्ञान ले सकते हैं। वो होगी आपकी संवेदी प्रक्रिया, सेंसरी प्रोसेस, वो भी विजुअल, दृश्य वाली। हालांकि ये वीडियो आपके नेट पर अवेलेबल मैंने कर दी है, पहले रिकॉर्ड कर दी थी।
वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें विदा दीजिए। और दूसरी बात, अगर आपको कुछ पसंद आता है इसमें से या वीडियो पसंद आती है तो आप दूसरों के साथ शेयर करें, और अगर इसमें आपको कुछ कमी लगती है तो वो मुझसे शेयर करें। और वो दो तरीके से आप शेयर कर सकते हैं, मेरे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे आप ईमेल कर सकते हैं Verma Sujit at the rate of Yahoo dot com पर। और आपकी कमेंट्स का मुझे इंतजार रहता है। जो दोस्त कमेंट कर रहे हैं उनका, उनका भी तहे दिल से शुक्रिया।